हेलो फ्रेंड्स, आप सबकी रिक्वेस्ट पर मैंने curly hair, dull hair और frizzy hair के लिए और शाइन के लिए एक ऐसा Henna एप्लीकेशन बहुत सी रिसर्च करने के बाद तैयार किया है। कुछ लोगों का मानना है कि Henna और इंडिगो पैक या खाली Henna के पैक से भी हमारे बाल frizzy हो जाते हैं, Dull हो जाते हैं, रफ़ हो जाते हैं। तो इसके लिए मैंने कंडीशनिंग हेयर पैक भी रेडी किया है। चलिए देखते हैं ये दोनों कैसे बनाएंगे। तो मैंने एक लोहे की कढ़ाई में या लोहे के बर्तन में एक गिलास पानी ले लिया है। उसमें दो चम्मच कॉफ़ी के और दो टी बैग्स भी डाल दिए हैं। आप दो चम्मच चाय की पत्ती भी डाल सकते हैं। इन सबको बहुत अच्छे से बॉयल होने देंगे। इस लोहे के बर्तन में बॉयल करने से इनका कलर बहुत डार्क हो गया है, बिल्कुल ब्लैक हो गया है, जो हमारे बालों में मेहंदी के कलर को भी डार्क करेगा। तो इसको अच्छी तरह से बॉयल करने के बाद गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके बाद हम मेहंदी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैंने चार से पाँच चम्मच अपने बालों के अकॉर्डिंग Henna मेहंदी ली है। आप किसी भी ब्रांड की Henna मेहंदी ले सकते हैं जो बिल्कुल हर्बल हो, जिसमें कोई केमिकल या कलर ना हो। उसके बाद मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच आंवला पाउडर ले लिया है। आंवला पाउडर भी हमारे बालों को कलर में हेल्प करता है, कल बालों के कलर को ब्लैक बनाता है। और इसमें मैंने एक चम्मच भृंगराज पाउडर भी ऐड कर दिया है। भृंगराज को केशराज भी कहते हैं, यानी कि केशों का राजा, यानी बालों के लिए ये राजा का काम करता है, बालों की ग्रोथ और बहुत सी परेशानियों में हेल्प करता है।
तो
इसके बाद ये पानी मैंने निकाल कर टी बैग्स निकाल दिए और पानी को एक अलग से किसी बर्तन में डाल दिया। अब इसी लोहे के बर्तन में मैंने ये मेहंदी, आंवला और भृंगराज वाला पाउडर पलट दिया। इसी लोहे के बर्तन में ही हम मेहंदी को घोलेंगे या पेस्ट बनाएंगे। इसके बाद इस मेहंदी में मैंने दो तीन चम्मच लेमन जूस ऐड कर दिया है। आप एक लेमन का जूस भी ऐड कर सकते हैं। लेमन जूस हमारे बालों के लिए बहुत हेल्पफुल है। ये बालों से dandruff को दूर करता है, बालों को घना बनाने में भी हेल्प करता है। अगर आपको लेमन जूस ना सूट करता हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब जो ये हमने काले रंग का पानी रेडी किया है उससे इस मेहंदी को थोड़ा-थोड़ा डालकर पेस्ट बना लेंगे। इसको थोड़ा-थोड़ा डालकर ही पेस्ट बनाइए, ज़्यादा इसको पतला नहीं करना क्योंकि इसमें सुबह कुछ चीज़ें और भी ऐड करनी है। इसको अच्छी तरह से चम्मच से फेंट कर इसका घोल बना लेंगे या पेस्ट बना लेंगे। आप विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं इसको अच्छी तरह से पेस्ट बनाने के लिए। अब ये पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। इसको ढककर रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे।
और अब ये देखिए सुबह इसमें कितना अच्छा ब्लैक कलर आ गया है। ये लोहे के बर्तन में रखने से इसमें मेहंदी में ब्लैक कलर आ जाएगा, जो हमारे बालों को भी ब्लैक करने में हेल्प करेगा, ग्रे हेयर को ब्लैक करने में हेल्प करेगा। अब इस मेहंदी को और भी पावरफुल बनाने के लिए मैंने कुछ चीज़ें और भी ऐड की हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जो साइड में कालापन है इसको पूरा हम मेहंदी में मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद एक होल एग, पूरा एग, एग वाइट और येलो पूरा, अगर आप चाहें तो इसमें दो एग भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें अभी एक एग का इस्तेमाल किया है। अगर आपके लंबे बाल हैं और आप मेहंदी ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप इसमें दो एग्स का यूज़ कर सकते हैं। जो लोग एग्स को यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो वो इसको स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह आप दही का यूज़ कर सकते हैं, दही यानी कर्ड। अब इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल भी मिक्स कर दिया है। ये भी हमारे बालों को न्यूट्रिशन देने और सॉफ्ट बनाने में हेल्प करेगा। अब इस मेहंदी को अच्छी तरह से फेंट लेंगे, पूरा अच्छी तरह से पेस्ट बना लेंगे और अपने बालों में पार्टीशन कर करके अपने पूरे बालों में रूट्स से लेके लेंथ तक अच्छी तरह से अप्लाई अप्लाई करें। शावर कैप पहन लें। शावर कैप पहनने का ये मतलब है कि आपकी मेहंदी सूखनी नहीं चाहिए। जब मेहंदी सूख जाती है तो हम बाल जब धोते हैं तो हमारे बाल टूटने की भी काफ़ी चांसेस बढ़ जाते हैं, तो इसलिए मेहंदी को सूखने नहीं देना। अगर आपके पास शावर कैप नहीं है तो आप कोई भी पॉली बैग अपने बालों पर लपेट सकते हैं और तीन से चार घंटे तक इसको लगे रहने दीजिए। फिर इसको नॉर्मल वाटर से वॉश कर दीजिए और नेक्स्ट डे ऑयलिंग कर लीजिए। ऑयलिंग ओवरनाइट कीजिए या तीन से चार घंटे के लिए कीजिए और सुबह इसको वॉश कर दीजिए। उसके बाद आपको ये जेल कंडीशनिंग मास्क बनाकर लगाना है। इसे बनाने के लिए मैंने एक गिलास पानी ले लिया है, उसमें दो चम्मच मैंने अलसी यानी फ्लैक्स सीड्स डाल दिए हैं और चार पांच गुड़हल के फूल डाल दिए हैं। ये मेरे ड्राई फ्लावर्स हैं, आप इसको फ्रेश भी ले सकते हैं। जब इसमें अच्छी तरह से बॉयल आ जाएगा तो इसका कलर चेंज होने लगेगा, वो गुड़हल के फूल या हिबिस्कस फ्लावर्स की वजह से। अगर आप फ्रेश लेंगे तो इसका कलर और भी अच्छा आ जाएगा। तो इसको जब ये जेल फॉर्म में आने लग जाएगा, ये अलसी यानी फ्लैक्स सीड्स जेल बनाएगी, जब ये जेल फॉर्म में आ जाएगा और इसका कलर चेंज हो जाएगा तो इसको हम छान लेंगे। इसको ठंडा करके नहीं छानना, गरम-गरम ही छान लेना है। छानने के बाद इसमें एक इंग्रेडिएंट और भी ऐड करना है, इसलिए वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें। इसको अच्छी तरह से छान लेंगे। ये जेल बनकर रेडी हो गया है। अब जो ये बाकी बची हुई अलसी है या फ्लैक्स सीड है उसको डिस्कार्ड कर देंगे। इसमें से जेल निकल चुका है, इसलिए अब इसको फेंक देंगे।
अब इस जेल में एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर ऐड कर देंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये स्पून से अच्छी तरह मिक्स नहीं होगा, इसलिए इसको विस्कर की हेल्प से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो आप अपने वॉश किए हुए बालों में इसको पूरा अच्छी तरह से लगा लीजिए, रूट्स से लेके पूरी लेंथ तक। पूरी जेल अच्छी तरह से अपने बालों में लगा कर बालों को टाई कर लीजिए और थोड़ी देर के लिए कवर कर लीजिए और आधे घंटे के बाद इसे नॉर्मल वाटर से अच्छी तरह से वॉश कर दीजिए। फिर देखिए आपके कर्ली, डल और फ्रिजी हेयर कितने अच्छे शाइन करने लगेंगे और बालों में कलर तो अच्छा आएगा ही, बाल लंबे घने और मेहंदी की ड्राइनेस भी चली जाएगी।
खूबसूरत हो जाएंगे।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।